हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई यूटीव चैनल कैसे हैं सभी लोग आयोप पच्छे होंगे चलिए आज फिर आपके लिए बॉलिवोड की कुछ और इंट्रेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ आयोप आपको पसंद आए बेटे के लिए पिता ने उठाया बड़ा कदम पहली बार डबल रोल में दिखे अजे देवगन तेहरे करोणी मूवी का दिखा था जबरदस्त जलबा बॉलिवोड के दिखज अभीनेता अजे देवगन से जुड़ी आज हम आपको एक ऐसी बात बताने जारे हैं जिससे शायद आप भी अंजान होंगे दरसल आज हम आपको जिस फिल्म के बारें बताने जा रहे हैं उसमें पहली बार अजे रेवगन डबल रोल में नजर आये थे और इस फिल्म के लिए उनके पिता वीरू देवगन ने बड़ा कदम भी उठाया था अजे देवगन का नाम बॉलिवुट के दिगजब इनेताओ की लिस्ट में शुमार हैं लोग उनके फिल्मों के दिवाने हैं और आए दिन दर्शक उनकी नई नई फिल्मों के इंतिजार में भी रहते हैं अजे ने अपने दमदार अभिने के दम पर दुनिया भर में अपनी गजब की पहचान भी बनाई है दरेसन साल 1999 में आई फिल्म हिंदूस्तान की कसम में पहली बार अजे देवगन डबल रोल में नजर आये थे लेकिन इस फिल्म के पीछे की भी कुछ कहानी है अजे देवगन के पिता वीरू देवगन ने सिर्फ एक ही फिल्म को अपने करियर में डारेक्ट किया और वो यही फिल्म थी वीरू एक एक्शन डारेक्टर थे उन्होंने दोसों से भी अधिक फिल्मों में एक्शन डारेक्टर के रूप में काम किया है लेकिन अपने करियर में उन्होंने सिर्थ फिल्म हिंदुस्तान की कसम को ही डारेक्ट किया था इस फिल्म में उन्होंने अपने बेटे को पहली बाल डबल रोल में उतारा था इस फिल्म में अजे देवगन की सासत मनीसा कोईराला, सुस्मिता सेन और अभिताब बच्चन भी मुख्य भूमिकाओं में नजर आये थे फिल्म में कादर खान ने भी एक विशेज भूमिका निभाई थी वहीं फिल्म में प्रेम चोपड़ा और शक्ती कपूर भी पॉजिटिव रोल में दिखे थे 23 जुलाई 1999 को सिनेमा घरे में रिलीज हुई इस फिल्म ने अपनी रिलीज के पहले ही दिने बॉक्स आफिस में रिकॉर्ड तोर कमाई की थी महस 13 करोण में बनकर तैयार हुई इस फिल्म का टोटल बॉक्स आफिस कलेक्शन 23 करोड के आसपास रहा था यह फिल्म दर्शकों को बेहत पसंद आई थी फिल्म की कहानी भी काफी शान दर थी वैसे साल 1999 अजे देवगन के लिए काफी लग्की भी साबित हुआ था क्योंकि उस साल उनकी दो और फिल्मों ने बॉक्स आफिस पर खूब धमाल मचाया था उनकी फिल्म हम दिल दे चुके सनम 1999 की तीसरी और कच्चे धागे आठवी सबस्याद कमाई करने बाली फिल्म बन कर उबरी थी आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए का अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग बबाई